तो ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए नीचे आप सभी को रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके जो है आप हमारे चैनल के साथ बड़े आराम से जुड़ सकते हैं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि realme के मोबाइल में ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग कैसे किया जाता है। तो बिना समय गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है आपको क्या करना है कि ये वाला जो एप्लीकेशन है ना, ये वाला, ठीक है, तो इस एप्लीकेशन को जो है आपको अपडेट करना पड़ेगा। अपडेट इसलिए करते हैं ताकि जो है किसी किसी एप्लीकेशन में जो है ना ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन जो है देखने को नहीं मिलता, और अपडेट करने के बाद जो है ये वाला ऑप्शन जो है आपको इस एप्लीकेशन में जो है देखने को मिल जाएगा। तो इससे पहले जो है आपको इसको अपडेट करना पड़ेगा। अपडेट करने के लिए प्ले स्टोर में आपको चले जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद जो यहाँ पे क्लिक कर देना है और लिखना है फ़ोन, ठीक है। फ़ोन लिखने के बाद जो है आप सभी को यहाँ पे सर्च कर देना है। सर्च करेंगे तो ये वाला एप्लीकेशन जो है यहाँ पे दिखाई देगा, इसको क्लिक करके ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद जो यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो चौदह पंद्रह एम बी का जो ये अपडेट रहता है, तो ये करीबन एक मिनट तीस सेकेंड के अंदर अंदर जो है ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल पे डाउनलोड भी हो जाएगा और इंस्टॉल भी हो जाएगा। तो अपडेट जो है आपको सबसे पहले करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद जो है फिर से इसी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब ओपन होने के बाद जो ये एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से आपके मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाई देगा। उसके बाद जो यहाँ पे तीन डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, उस पर क्लिक कर देना है आपको। क्लिक करने के बाद जो है सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे ना तो आपको जो है यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है सबसे पहला वाला ऑप्शन जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, number not is your contacts, और तो इसको जो है आपको चालू कर देना है। चालू करने के लिए यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये वाला ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना, तो ये जो है चालू हो जाएगा। अब यहाँ पे हुआ क्या है कि जो नंबर आपके मोबाइल पर सेव नहीं है उनका जो है ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग चालू हो चुका है, यानी कि वो फ़ोन करेंगे तो ऑटोमेटिक जो है उनकी कॉल रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगी। मान के चलिए कोई व्यक्ति आपको फ़ोन कर रहा है और उसका नंबर जो है आपके मोबाइल पर सेव नहीं है, जैसे ही उसका फ़ोन उठाएंगे तो उसकी जो कॉल रिकॉर्डिंग है ना वो चालू हो जाएगी, उसकी जो रिकॉर्डिंग है वो स्टार्ट हो जाती है, शुरू हो जाती है, ठीक है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि कुछ कॉन्टैक्ट जो है, कुछ नंबर जो है हमने अपने मोबाइल पर सेव किए हैं और उनकी भी जो है ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग हम चालू करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए जो है आपको ये दूसरा वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसको चालू कर देना है आपको। चालू करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये वाला ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके जो है आप इसको चालू कर सकते हैं।
अब चालू करने के बाद जो है उन नंबर को आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट करने के लिए क्या करना है, चूज़ ए कॉन्टैक्ट, तो ये वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे कि ये वाला नंबर है, इस नंबर का जो है मैं ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग चालू करना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करूँगा तो ये नंबर जो है यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अगर आप कोई दूसरा और सेलेक्ट करना चाहते हैं नंबर तो इसी पे क्लिक करके और जिसका जो है आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसका जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जो है हमने दो नंबर जो है सेव कर दिया। तो ये जो दो नंबर है अगर हमारे मोबाइल पे फ़ोन करेंगे और जैसे ही हम इनका फ़ोन उठाएंगे तो इनकी जो ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग है वो चालू हो जाएगी, यानी कि इनसे जो हम बात कर रहे हैं वो रिकॉर्डिंग जो होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर इस तरीके से जो है आप अपने realme के मोबाइल में ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग चालू कर सकते हैं। वीडियो केवल इतनी थी, पसंद आए तो लाइक करिएगा।